अब हम देखते हैं प्रॉब्लम नंबर 34। सीधे हम प्रॉब्लम पे आते हैं, आप इसको ट्राई करिएगा पहले अपने से। तो देखिए इसमें क्या बोल रहा है ये प्रॉब्लम में, a thin plate is placed between two flat surface. देखिए इसमें एक थिन प्लेट आपको दिया हुआ है, ये थिन प्लेट है आपका, is placed between two flat surfaces h centimetre apart. ये जो दूरी है ये आपकी कितनी है, एच सेंटीमीटर है। Such that viscosity of liquid on the top and the bottom plate is mu and mu two, mu one and mu two. देखिए इसके ऊपर वाले फेस के ऊपर Viscosity ऑफ फ्लूइड कितना है, म्यू वन है, और नीचे वाले फेस पे जो Viscosity ऑफ फ्लूइड है वो कितना है, म्यू टू है। ठीक है, यहाँ पे Viscosity म्यू वन, यहाँ पे mu two respectively. Determine the position of the thin plate अपने को निकालना है, such that viscous resistance to the uniform motion of a thin plate is minimum. यहाँ पे विस्कस रेजिस्टेंस जो आपको मिले इस प्लेट के ऊपर वो क्या मिलना चाहिए, मिनिमम मिलना चाहिए। तो इसकी पोजीशन क्या होगी इन दोनों के बीच में, ये हमें निकालना है। Assuming h to be very small, हम एज्यूम कर रहे हैं कि एच क्या है, बहुत कम है। तो देखिए पहले हम यहाँ पे निकालते हैं कि यहाँ पे शियर स्ट्रेस कितना आएगा, टाउ वन। हम निकालेंगे इस वाले फेस के ऊपर शियर स्ट्रेस कितना लगेगा, टाउ टू। तो देखिए टाउ वन अगर आपको निकालना है, tau one is equal to mu one into D U by D Y. D U velocity, velocity of the plate is given that is V, और डी वाई क्या होगा, इन दोनों के बीच की दूरी, डी वाई कितना यहाँ पे वाई है, तो यहाँ पे डी वाई की जगह मैंने क्या लिख दिया, वाई। तो टाउ वन आपका आ गया that is B one into V divided by Y. अब टाउ टू आपको निकालना है, टाउ टू कितना होगा, that is mu into D U by D Y. D U velocity तो आपकी वी है, डी वाई क्या होगा, इन दोनों के बीच की दूरी, इन दोनों के बीच की दूरी कितना है, that is H minus Y. ठीक, तो अगर ये एच है ये वाई है तो ये कितना होगा, एच माइनस वाई। तो आपने क्या निकाल लिया, टाउ वन निकाल लिया और टाउ टू निकाल लिया। अब हम क्या निकाल रहे हैं, टोटल फोर्स निकाल रहे हैं। टोटल फोर्स आपका कित-, किसके बराबर होगा, दैट इज यहाँ पे जो शियर फोर्स लगेगा एफ वन लगेगा, और यहाँ पे कितना लगेगा एफ टू, एफ वन, और यहाँ पे फेस पे मान लीजिए एफ टू लग रहा है। ठीक, और यहाँ पे शियर फोर्स लग रहा है, ठीक है, कितना लग रहा है, इसको हम क्या बोल रहे हैं, दैट इज एफ लग रहा है। तो एफ बराबर क्या लिखेंगे, that is F one plus F two लिख देंगे आप।
ठीक, तो F बराबर आप क्या, क्या लिख देंगे, F1 कितना होगा, टाउ वन इंटू ए होगा, और F2 कितना होगा, टाउ टू इंटू ए होगा। ए तो कॉमन है, ए आपका कॉमन है, ए हम बाहर लिख सकते हैं, तो हम लिख, लिख रहे हैं force on the both side of the plate कितना आ गया, F इक्वल टू ए बाहर ले लिया, tau one plus tau two लिख दिया हमने। तो देखिए यहाँ पे टाउ वन की वैल्यू हम पुट कर देंगे, टाउ टू की वैल्यू पुट कर देंगे, ये टाउ वन की वैल्यू है और ये टाउ टू की वैल्यू है। ठीक, दोनों में कॉमन क्या है, v कॉमन है, v बाहर ले सकते हैं, a के साथ हम बाहर ले लेंगे तो टोटल जो फोर्स रहेगा दोनों प्लेट के ऊपर जो रहेगा वो लगेगा V A in bracket mu one upon Y plus mu two upon H minus Y. ठीक, अब देखिए F को मिनिमम होने के लिए, F को मिनिमम होने के लिए क्या होगा, D F upon D Y की वैल्यू कितनी आनी चाहिए, दैट इज इक्वल टू जीरो, तभी इस पे जो फोर्स लगेगा वो क्या रहेगा, आपका मिनिमम रहेगा। तो ये जो F वाली इक्वेशन है इसका हम डिफ्रेंसिएशन कर देंगे विथ रिस्पेक्ट टू y। तो इसका डिफ्रेंसिएशन मैंने करा विथ रिस्पेक्ट टू y और इसको इक्वल टू मैंने जीरो कर दिया। तो देखिए इससे आपकी इक्वेशन बन जाएगी आपकी वो y divided by h minus y is equal to under root of mu one divided by mu two. तो ये इससे आपको वो दूरी पता चल जाएगी y की, जिस दूरी पर आपका जो फोर्स रहेगा आगे की ओर, जो विस्कस रेजिस्टेंस रहेगा वो क्या लगेगा, मिनिमम लगेगा।